सम्मानित मुल्क के मालिकों, मैं बौद्ध भिक्षु सुमित रतन। अभी अभी एक बहुत ही दुखद खबर आ रही है विशाखापट्टनम से, जो साउथ के भारत में, दक्षिण के भारत में बहुत ही समृद्धशाली शहर है। खबर आई है कि वहाँ एमबीबीएस डॉक्टर एक महिला है, पिछले पंद्रह दिनों से अपने रहने के लिए मकान ढूंढ रही है और उसे मकान इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि वो झूठ का सहारा नहीं ले रही है। लोग उसे नाम पूछते हैं, अपना वो नाम बताती है। लोग क्या करती है पूछते हैं, बताती है मैं डॉक्टर हूँ। जब ये पूछते हैं कि क्या आपकी जाति है तो वो बताती है कि हम शेड्यूल कास्ट के हैं और मेरी जाति ये है, अर्थात मकान मालिक मकान देने से मना कर देते हैं। वह पिछले कई दिनों से परेशान है। अभी अभी उसने सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर अपना दुखड़ा रोया है और कहा है कि मैं एमबीबीएस हूँ, हम सेवा करते हैं, अस्पताल डॉक्टर के पास अस्पताल में पेशेंट आता है तो मेरी जाति नहीं पूछता है, लेकिन मुझे मकान इसलिए नहीं मिल रहा है क्योंकि मेरी जाति ऊंची नहीं है। अर्थात वर्तमान के भारत में हमारी ये दशा है। आज मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, इस दंश को अकेला एमबीबीएस डॉक्टर नहीं झेल रही है, भारत का वो हर व्यक्ति झेल रहा है जो गांव छोड़ करके शहर में आता है और वह जातिवाद का दंश झेलता है, छुआछूत का दंश झेलता है। आज मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, बाबा साहब डॉक्टर बड़ौदा में जब विदेश से पढ़कर के लौटे, जब उन्होंने क्लास वन की नौकरी ज्वाइन की और जब वो अपने रहने के लिए मकान ढूंढने बड़ोदरा में गए तो बड़ोदरा के लोगों ने उन्हें मकान नहीं दिया क्योंकि बाबा साहब महार और अछूत थे, अर्थात मकान देने से मना कर दिया। पारसी धर्मशाला में वह काफ़ी दिनों तक रहे। जब पारसियों को ये पता चला कि डॉक्टर अंबेडकर अछूत है, महार है, तो उनका सामान फेंक दिया गया। लिहाजा वो अपना सामान लेकर के मुंबई वापस गए और जाते समय उन्होंने संकल्प लिया था कि मैं अपने जीते जी जाति व्यवस्था को, इस छुआछूत की व्यवस्था को ख़त्म करूंगा और भारत का अनमोल संविधान बनाकर उन्होंने जाति व्यवस्था को ख़त्म कर दिया। अर्थात संविधान लागू होने के बाद जातिवाद, छुआछूत हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। लेकिन आज भी जातिवादी, पाखंडवादी लोग, उनकी सोच जिंदा है कि आज भी आदमी आदमी को बांटने में लगे हैं। और ये एक अकेली डॉक्टर महिला के साथ नहीं हो रहा है, विश्वविद्यालय में जाति देख करके नंबर कम दिए जा रहे हैं, प्रैक्टिकल होता उसमें नंबर कम दिए जाते हैं, हर स्कूल में जातिवाद हो रहा है, हर ऑफिस में जातिवाद हो रहा है, राजनीति में जातिवाद हो रहा है, हर जगह हो रहा है। लेकिन फिर भी जातियों से पीड़ित लोग, सताए गए लोग, वंचित लोग इस मक्कड़ जाल को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। बाबा साहब ने हमें सब कुछ दिया, अंत में स्पष्ट उन्होंने कर दिया कि मेरे शास्ता बुद्ध हो सकते हैं, मान सम्मान की जिंदगी अगर कोई हमें दे सकता है तो बुद्ध का धम्म दे सकता है। और उन्होंने आह्वान किया कि आओ बहुजनों, हम सब लोग बुद्ध की शरण में चलते हैं, न कोई ऊंच नीच है, न कोई जातिवाद है, न कोई छुआछात है। लेकिन फिर भी एक बड़ी आबादी आज दिन तक चौथे पायदान पर, पांचवें पायदान पर अछूत और शूद्र बनकर के टिकी हुई है, क्योंकि वो भयभीत है ईश्वर से, वह डरी हुई है व्यवस्था से। इनमें परिवर्तन करने का मादा नहीं है। बहुत लोग आते हैं, सत्ता परिवर्तन की राजनीति करते हैं, व्यवस्था परिवर्तन पर अपने आप को कमजोर साबित करते हैं। मैं आह्वान करता हूं, जब तक इस व्यवस्था का समूल नाश आप नहीं करोगे, इसे बदलोगे नहीं, तब तक ये जातिवाद छुआछूत आपके साथ, आपके बच्चों के साथ, आने वाली पीढ़ी के साथ होता रहेगा। याद रखना, पदों में सबसे बड़ा राष्ट्रपति का पद होता है। जब राष्ट्रपति की लोग मंदिर में घुसने नहीं देते हैं, अखिलेश यादव जैसे व्यक्ति का मंदिर में जाने पर मंदिर साफ करते हैं और जिस घर में वो रहे उस घर को ये गंगा जल से साफ करते हैं, तो ये जातिवादी मानसिकता के लोग अभी भी हैं। लेकिन जो वंचित लोग हैं, पीड़ित लोग हैं, उनमें परिवर्तन करने का मादा नहीं है। याद रखना, ये जातिवाद छुआछूत तब तक आपके साथ होता रहेगा जब तक इस व्यवस्था को आप त्यागोगे नहीं। नहीं तो आने वाली पीढ़ी बर्दाश्त करे और आप भी बर्दाश्त करिए जब आपको चौथे और पांचवें पायदान पर रहने के लिए मजबूर किया जा रहा है। और आप स्वतंत्र भारत में, संविधान के भारत में जानबूझ करके मजबूर बने हो। अगर आप चाहते हो कि आज़ादी मिले, मान सम्मान का जीवन मिले, तो इस मक्कड़ जाल की व्यवस्था को, इस जातिवादी छुआछूती व्यवस्था को आप लात मार दीजिए और आइए बुद्ध के धम्म में हम आपका स्वागत करते हैं। फिर कभी कोई जाति पूछ करके आपको मकान नहीं देगा, किसी भी विश्वविद्यालय में आपके नंबर नहीं कम किए जाएंगे और आपके साथ देश भारत में कहीं जातिवाद नहीं होगा, क्योंकि मानव मानव एक समान, बौद्ध धर्म की यही पहचान। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद।